असलाम कुम एबरियों वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल हिबास किचन आज मैं आपका बनाना स्कारीन ब्रैट पर कोड़ा जिसके लिए हम सबसे पहले उसकी फिलिंग त्याद करेंगे जिसके लिए हमें जो चीजे चाहिए वो हैं अधा के लिए मैं नहींने यहां पर ऑल जो लियें नाशयूमिश जीरा लिये आ 5 टेबल स्पून ब्लैक पपर लिये और제가 पाल पैटम capable dau कि मैंने 1 थीज़़ों अलब आपक तेशोप में पाल निया थानिया-पोडर लिये कर सकते हैं अब हमारे जो आलू है वो अच्छे तिरी की स्मेश हो गया है अब मैंने जो चीजे लिए वह है इसमेड करूँगी सबसे पहले जीरा डाल दूँगी अजवाइन डाल दूँगी ब्लैक पैपर डाल दूँगी नमक डाल दूँगी धनिया पाउडर और लास्ट प्रिम मैंने यहां पे जो सबस मिर्चे लिए वह सब कुछ डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर लोंगी अपना जो ब्रैट प्रिम मैं अपना स्टार्ट करूंगी अब मैंने अपनी में जो ब्रैट प्रट आना कोड़ा है वह बनाना स्टार्ट करूंगी कोटिंग करने के लिए यहां पर हाफ कप बेसन ले लिए है आप इसकी मिदार कम यह जादा कर सकते हैं जिससाब से आप ब्रैट पकोड़ा त्यार करें हैं इससाब से इसमें मैं बिल्कुल दो चुटकी नमक डाल दूँंगी हाफ टी स्पून मैं इसमें जीरा एट कर दूँंगी और इसके बाद मैं इसमें वान टी स्पून या फिर हाफ टी स्पून आप अपने अकॉर्डिंगी इसमें पैप्रिका पाउडर एट कर सकते हैं और इसके बाद मैं इसमें वान टी स्पून पार्सले आड़ कर दूँंगी ड्राय पार्सले इमें आड़ कर दिया है हमें इन सब चीजों क अच्छी तरह मिक्स कर लोंगी अब इन सब चीजों को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी अट करती जाओंगी और इसको हिलाती जाओंगी एक दम हमने पानी नहीं डाल देना है इसमें थोड़ा थोड़ा डालते जाना है और इसको एक फ्लोई सा हमने मिक्स से त्यार कर लेना है या प्थोड़ा पानी दालती जा रही हो इसको अचहे मिक्स कर जा रही हूं अब मेने इसमे ठोड़ा सौब पानी अटेल लिये इसचे तरीके से मिक्स करोंगी यह आप देख सकते हैं कि अभी भी यह थोड़ा थिक है हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दूँगी अच्छे से मिक्स कर दूँगी यह आप देख सकते हैं कि इस फोर में आगया हमें इसी फोर में चाहिए आप देख सकते हैं कि ना ज्यादा अब यह पतला है और यह ज्यादा थिक है अब हम अपने ब्रेड पर कोड़ा बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने यहां पर ब्रेड ले लिए आप उस तरी ब्रेड ले सकते हैं जितना कि आप बनाना चाहते हैं यह जो इस स्लाइसिसं हैं मैं दर्मियान में से कट कर लोगते हैं दर्मियान में से कट कर लिए। छi मैंने आप अपणी ब्रेड के ब्रेमेmir के अपने कोड़ा कने साफ सकती है और अब मैं इसके उपर जो कटी हुई स्लाइस है इस पर अपने जो आलोओं का मिक्स्चर है वो लगाती जाओंगी यह इस तरह करके अच्छे से फिला लूँगी हर तरफ में और इसको फिर उपर से मैं दूसरा स्लाइस रखके कावर कर दूँगी इसी तरह मैं बाकी स्लाइस भी त्यार कर लूँगी यह विए मैं इसको फ्राइपन ले लिए और इस बाकी में उतर आप लालो गएयो तरह में उतना और लालों के आमें इस इफ ब्रैट को फ्राय करने के लिए चाहिए और इसको मैं तक्रीबन 30-40 सेकेंड के लिए थोड़ा प्रिविट होने दूंगी अपना जोएल है उसको प्रिविट हो चुका है अब मैं यहां पर ब्रेड पर सबसे पहले कोटिंग अब फिर इसे फ्राइ होने के लिए टाल लूंगी यह आप लोग देख सेते हैंगे मैं अच्छे से कोटिंग कर लिए है अब मैं से फ्राइब होने के लिए टालती जाओंगी और तीस से चाली सेकिंड एक टाइब को मैं प्राइब होने दूंगी तो यह एक दूसरा तरीका है आप कोटिंग करने का कि आप इसके ऊपर भी एक साइड पर कोटिंग करके दूसरे साइड ग्रपे ऐसे से फ्राइपैन में रखके भी कोटिंग कर सकते हैं तो दो तरीके यहां पर हैं कोटिंग करने के ब्रेड के ऊपर हमें इसके साइड चेंज कर लूँगी कि अपर प्राइब लूँग करने के इसके तापिप लूँगी कि अपर जाफ लूँगी कि मजँगी क्या चुब लूँग कि ब्रूदग तो ब्रेट पकोड़ा अब वह बिल्कुल त्यार है अमें सिर्भाइर एक प्लेट में नकाल लूँगी तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारा जो ब्रेट पकोड़ा है वह बिल्कुल त्यार है तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें मेरे चैनल को सब्सक्राब ज़रूर करें अल्ला आपिस